नमस्कार साथियों, आशा करता हूं सभी लोग मस्त शानदार जिंदाबाद होंगे। आज हम एक ऐसा महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के आए हैं जो आपको थंबनेल पे दिखाई दे रहा है, इंपॉर्टेंट इंडेक्स अर्थात महत्वपूर्ण सूचकांक। यह करंट अफेयर का वो महत्वपूर्ण टॉपिक है जहां से एग्जाम में आना एक छोटी सी बात है। अतः आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, भारतवर्ष के आप कोई भी एग्जाम देते हैं, किसी भी राज्य के निवासी हैं, उसका स्टेट का एग्जाम देते हैं, तो मैं जानता हूं इस टॉपिक से जिसका नाम इंपॉर्टेंट इंडेक्स है, महत्वपूर्ण सूचकांक है, यहां से एक या दो क्वेश्चन आना एक छोटी सी बात है और हर प्रतियोगी परीक्षा में आपको यहां से क्वेश्चन मिलेगा दौड़ते हुए टहलते हुए मित्र। इसलिए सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप इसे कंप्लीट देख लेंगे, पूरा देख लेंगे तो आपका इंडेक्स संबंधी कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा, इस बात का दावा मेरा। मैंने लगभग इसमें 35 एमसीक्यू लिए हैं और उसका एक्सप्लेनेशन लिया है जो आपको एग्जाम में एक मेडिसिन का कार्य करेगा। तो मित्र आइए बगैर देरी किए चलते हैं अपने सेशन की ओर। लेकिन आप लोगों से मेरी छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप सेशन पर नहीं हो, सेशन को सब्सक्राइब कर लेना, घंटी बजा के ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि आपका बड़ा भाई ये जीएस के सारे विषय, करंट अफेयर और हिंदी, रीजनिंग जैसा उस विषयों को बिल्कुल फ्री पढ़ाता है। सेशन सब्सक्राइब कर लेंगे, घंटी बजा के ऑल पे सेलेक्ट कर लेंगे तो नोटिफिकेशन आप उस आप तक पहुंचता रहेगा और आप बेहतरीन तरीके से एग्जाम कर आ सकते हो। सेशन अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिए, भाई मानते हैं पांच दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दिए। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है, पूछा गया है दुनिया का सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा जो मजबूत डेयरी ब्रांड, क्या नाम है, डेयरी ब्रांड का दर्जा किस कंपनी को मिला, ये पूछा गया है। फैक्ट अच्छा है मेरे भाई, याद कर लेना। हो सकता है कि आपको एग्जाम पूछ लिया जाए कि दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे मजबूत डेयरी ब्रांड का दर्जा किस कंपनी को मिला है। आपके ऑप्शन सामने पराग को, मदर डेयरी को, अमूल को और ज्ञान को। तो मित्र ये जो मिला हुआ है इस बार 2024 में वह अमूल को मिला हुआ है। किसको? अमूल को मिला हुआ है। अमूल का दूध पीते होंगे, अमूल क्या आप लोग दूध की चाय बनाते होंगे। ये दुनिया का सबसे अधिक मजबूत ब्रांड है मिल्क में बच्चों, ठीक है। इसलिए हम लोग सी ऑप्शन की ओर जाएंगे और इस क्वेश्चन का सी बिल्कुल बेहतरीन और राइट आंसर है बच्चों, ठीक है। अब देखिएगा, इसके बारे में बताने का प्रयास करता हूं।
आपको बताना चाहता हूं कि जो अभी ब्रांड फाइनेंस की global food and drinks report अभी जारी की गई थी, इसके अनुसार अमूल दुनिया का सबसे मजबूत ब्रांड है और इसकी स्थापना 1946 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है आनंद में है, और आनंद कहां पड़ता है बच्चों? गुजरात, दिल्ली में लगा लेना गलत हो जाएगा। कब स्थापना की गई थी? तो बहुत पुराना, 1946 में इसकी स्थापना की गई थी अमूल अमूल कंपनी की बच्चों, ठीक है। इसकी स्थापना त्रिभुवन पटेल ने की थी और मोराईलाल देसाई और सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनके सहयोग से ये इसकी स्थापना की गई थी। इसके सहयोग से त्रिभुवन दास ने, त्रिभुवन दास पटेल जी उन्होंने स्थापना की थी। लेकिन इसमें सहयोग किस किस का था? मुरारीलाल देसाई का था और सरदार वल्लभ भाई पटेल का था। कब स्थापना की गई थी? तो 1946 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? तो आनंद गुजरात में बच्चों, ठीक है। और इसके बाद आप एक बात और याद रखेंगे, आपने डॉक्टर वर्गीस कुरियन का नाम सुना है? डॉक्टर वर्गीस कुरियन जो इनका संबंध ऑपरेशन फ्लड से था, श्वेत क्रांति से था, ठीक है। इसकी शुरुआत 1970 से हुई थी। श्वेत क्रांति का मतलब ये होता है दुग्ध उत्पादन, ठीक है। तो दुग्ध उत्पादन या ऑपरेशन फ्लड की स्थापना 1970 में की गई थी और किसके द्वारा की गई थी? डॉक्टर वर्गीस कुरियन के द्वारा बच्चों। अगला क्वेश्चन, प्रवासियों के लिए सबसे किफायती देशों की सूची में कौन सा देश शीर्ष पर है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। प्रवासियों, प्रवासी मतलब जैसे मान के चलिए हम या आप यहां से जाकर किसी ऐसे देश में जाकर रहने लगे तो वहां के हम लोग क्या माने जाएंगे? प्रवासी माने जाएंगे, ठीक है। जैसे हम लोग जापान में रहने लगे, अमेरिका में रहने लगे, या इनमें से वियतनाम, कोलंबिया, इंडोनेशिया, पनामा में रहने लगे तो वहां के हम प्रवासी माने जाएंगे, ठीक है। पूछा यह गया है कि इसमें प्रवासियों के लिए सबसे किफायती, सबसे अच्छा देश कौन सा है, ये पूछा गया है। क्या वियतनाम है, कोलंबिया है, इंडोनेशिया है, पनामा है? तो ध्यान रखना ये 2024 की रिपोर्ट है। इसके अनुसार अगर देखा जाए जो वियतनाम कंट्री है, वियतनाम अपना पड़ोसी मुल्क के समथिंग है, मतलब एशिया में देश है और हम भारत से, भारत के संबंध इससे बहुत अच्छे हैं। तो बताना चाहता हूं कि विदेशियों के रहने के लिए वियतनाम दुनिया के सबसे अच्छा और किफायती कंट्री बना गया है। लगातार चौथे साल, अब सोच लीजिए लगातार चौथे साल यह शीर्ष स्थान पर रहा है, ठीक है। तिरपन देशों की सूची जारी की गई थी और इसमें सबसे सस्ता देश कौन सा है? वियतनाम बच्चों, ठीक है। इस लिस्ट में भारत कौन से नंबर पर है? छठवें स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? इंडिया को याद रखना पड़ेगा हम, क्योंकि प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस चीज को हमें भी याद रखना पड़ेगा कि भारत की रैंक कौन सी है रहने के हिसाब से, प्रवासियों के भारत रहने के हिसाब से, तो छठवें नंबर की है भाई, ठीक है। आप लोग याद कर लेना। अब बात वियतनाम की आएगी है तो वियतनाम की राजधानी आप लोग हंड्रेड परसेंट याद कर लें, हनोई है। कौन सी है? हनोई है। और यहाँ की मुद्रा कौन सी है? ड्रोंग। वियतनामी क्या है? ड्रोंग। राष्ट्रपति कौन है? टॉम टोलेम। और प्रधानमंत्री कौन है? फाम मिना चिन्ह। फाम मिना चिन्ह यहाँ की क्या बच्चों? प्रधानमंत्री हैं। आप लोग याद कर सकते हो। अगला क्वेश्चन, वैश्विक जीवन रक्षा सूचकांक 2024 में विश्व का कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? फिर समझिए, जो वैश्विक जीवन रक्षा सूचकांक 2024 का डाटा जारी किया गया था, मतलब ऐसा शहर जहां पर आप आसानी से रह सकते हो, न तो किसी प्रकार का दिक्कत है, न तो आतंकवाद की, न चोरों की, न पॉल्यूशन की और ना ही किसी प्रकार की। ऐसा शहर कौन सा है दुनिया का जो टॉप नंबर पर है? तो ऐसी कंडीशन में जो नाम आता है वो वियना का आता है। किसका आता है? वियना। वियना आपने सुना है, वियना मित्र एक यूरोपीय शहर है और किस देश का है तो बताना चाहता हूं ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रिया यूरोपीय देश है, ऑस्ट्रिया है वो यूरोपीय देश है, उसकी राजधानी कौन सी? वियना। और यह जो वियना शहर है मेरे भाई, यह दुनिया का ऐसा शहर है जहां पर रहने के लिए फर्स्ट श्रेणी का सब कुछ मिल जाता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा है? डी सही है मेरे भाई। कौन सा? डी बिल्कुल राइट आंसर है। अच्छा, इसको जारी कौन करता है? इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा इसे जारी किया जाता है। इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट ने अपने नवीनतम ग्लोबल ग्लोबल लिवेबिलिटी मतलब रहने के लिए इंडेक्स जारी किया गया, जिसमें वियना फिर एक बार दुनिया के सबसे रहने योग्य शहर माना गया है। इस सूचकांक में कौन कौन सी चीज शामिल की जाती है? जैसे शिक्षा है, स्वास्थ्य है, स्वास्थ्य सेवाएं हैं, कल्चर है, इन्वायरमेंट है, स्थिति है, बुनियादी ढांचा इसमें शामिल किया जाता है। इसके आधार पर यह सूची जारी की जाती है और इसमें एक सौ एक सौ तिहत्तर देशों का इस डाटा जारी किया गया था। और इंडिया अपना, अगर भारत की बात की जाए कि भारत में इसका कौन सा स्थान है, तो भारत का जो दिल्ली शहर है मेरे भाई, ये इस स्थान में एक सौ बारहवें स्थान पर है, एक सौ बारहवें स्थान पर है। वियना पहले स्थान पर है, कोपनहेगन जो डेनमार्क की राजधानी है वो दूसरे नंबर पर है, ज्यूरिख जो स्विट्जरलैंड का शहर है तीसरे नंबर पर है और मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया का चौथे नंबर पर है। आप शुरुआत के एक दो याद कर लेना, इंडिया की रैंक याद कर लेना तो बता सकते हो कि एक सौ बारहवें नंबर पर है। ठीक है, दिल्ली के शहर की पूछी जाएगी। और सबसे खराब जो एक सौ छिहत्तर देश कंट्रियों का डाटा जा, जारी किया गया है, उसमें जो सबसे बेकार शहर है, जहां से लोग, जहां रह, लोग रहना नहीं चाहते, सर्वाधिक पलायन कर रहे हैं, वो सीरिया की राजधानी दमिश्क है। कौन सी? सीरिया की राजधानी है मित्र दमिश्क। तो दमिश्क जो है इस सूची में सबसे बेकार शहर है। पहले नंबर पर वियना है और लास्ट नंबर पर कौन सा है? दमिश्क है मेरे भाई। ठीक है, आपसे आशा करता हूं सेशन समझ में आ रहा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और एक बेहतरीन नोट्स बना लीजिए। और एक बात और आपसे कहूंगा कि यदि ये आपको क्वेश्चन आते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन बता दीजिए कि आपका कौन सा राइट आंसर है बच्चों, ठीक है। आप कमेंट सेक्शन बताइए मुझे। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर है, चौथा क्वेश्चन, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024 पूछा गया है। PCS जैसे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024 में भारत किस स्थान पर है, ये पूछा गया है चौथे नंबर का। तो मित्र इसमें इंडिया की रैंक 63 है, कितनी है? 63 है, आप लोग याद रखना। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में इंडिया की रैंक कितनी है? 63 है, आप लोग याद रख सकते हो, पूछा जा, जा सकता है। अच्छा, इसको जारी कौन करता है? इसको कौन सी रैंक को, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक को जारी कौन करता है, ये पूछा गया है। तो इसे वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम, इसे विश्व आर्थिक मंच कहते हैं। क्या कहते हैं? विश्व आर्थिक मंच क्या करता है? वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024 को क्या करता है? जारी करता है, ठीक है। और इस बार इसने जारी किया है, उसमें 120 देश शामिल किए हैं और इंडिया की रैंक मैंने आपको बताई तिरसठवीं है। तो आप कहेंगे पहले नंबर पर कौन है? जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो जारी करता है किसको, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक को, इसमें फर्स्ट नंबर पर कौन सा देश है? तो बता सकते हैं स्वीडन है भाई। कौन सा? स्वीडन है। डेनमार्क दूसरे नंबर पर है, फिनलैंड आपका तीसरे नंबर पर है, ठीक है। आप लोग इंडिया को याद रखेंगे, इंडिया की जो रैंक है वो 63 है। और पहला और दूसरा याद कर लेना, जारी कौन करता है तो बता सकते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। कभी कभी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर पूछ लिया जाता है कि ये कहां पर है। तो वर्ल्ड हेड, जो वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम है बच्चों, जैसे विश्व आर्थिक मंच कहते हैं, इसका जो हेडक्वार्टर है वो जेनेवा में है। कहां पर? और जेनेवा, जेनेवा कहां पड़ता है? तो स्विट्जरलैंड में पड़ता है, यूरोपीय देश है स्विट्जरलैंड। समझ में आ गया कौन सा है? स्विट्जरलैंड। और स्विट्जरलैंड की अगर राजधानी पूछिए तो बर्न है, ठीक है। लेकिन वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर कहां पर है तो बता दीजिए कि बच्चा ये कहां पर है, तो स्विट्जरलैंड में। इसकी जो स्थापना है वो 1971 में हुई थी, जब पाकिस्तान ने पाकिस्तान से बांग्लादेश को भारत ने अलग कराया था, उसी समय इसकी स्थापना हुई थी बच्चों। और इसके अध्यक्ष पूछे हैं तो क्लास शवाब है। कौन है? क्लास शवाब। इसकी कौन है बच्चों? अध्यक्ष ही याद कर लेना। अच्छा फैक्ट है, मैंने आपसे दो नंबर का वादा किया है तो आपके दो नंबर आपको इसी तरीके से मिल जाएंगे और आपको खुद फील होगा। आप देखिएगा पूरे सेशन को कंप्लीट देखिए, तब बताइए कि हाँ सर आपने सही कहा था। आगे ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 जारी किया गया, इसमें भारत की रैंक क्या है यह पूछा गया है। भारत किस पायदान पर है? क्या सैंतीस पायदान पर है, अड़तीस पायदान पर है, उनतालीस में, चालीस में? तो इंडिया की जो रैंक है मेरे भाई, आप लोग याद रखना थर्टी नाइन, उनतालीसवें स्थान पर है, बिल्कुल नहीं भूलेंगे, उनतालीसवें स्थान पर है। यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक में इंडिया की रैंक कौन सी है तो बता सकते हैं थर्टी नाइन या उनतालीसवीं रैंक है। आप इस क्वेश्चन को बेहतरीन तरीके से नोट्स बना के याद कर लीजिए। और इसको जारी कौन करता है? इसको भी मित्र जारी करता है विश्व आर्थिक मंच, जो वैश्विक ऊर्जा सूचकांक को जारी करता है वही बच्चा इसको जारी करता है, यात्रा पर्यटन विकास को, ठीक है। पूछा गया है कि इसमें जो इंडिया की रैंक है वो तो 39 है, लेकिन टॉप कंट्री कौन सी है? तो इसमें संयुक्त राज्य अमेरिका पहले स्थान पर है, स्पेन है दूसरे नंबर पर और जापान तीसरे नंबर पर है, ठीक है। इसमें 119 देशों का डाटा जारी किया गया, इंडिया की रैंक आपकी 39 थी। और इसमें जो माली कंट्री है, जो अफ्रीकी एक देश है माली, आप मैप पे देखेंगे वर्ल्ड मैप पे जो माली कंट्री है। अच्छा माली की आप मुझे कमेंट सेक्शन में एक बार कैपिटल बता दें। माली जो देश है अफ्रीकी देश है, मैंने बता दिया, आप अफ्रीका में जाइए, मतलब मैप पे जाइए, वैसे नहीं जाइए, और वहां पर पता करिए कि इसकी माली कंट्री, उसकी राजधानी क्या है। तब तक बताता हूं, ये यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक है, इसमें माली कंट्री सबसे बेकार कंट्री रहा है, ठीक है। अपने इंडिया का रैंक तो मैंने आपको बता ही दिया बच्चों, आगे ध्यान दीजिए। अच्छा कभी कभी इसको भी ध्यान रखना, यात्रा एवं पर्यटन सूचकांक 2024 जारी किया है, इसे जारी कौन करता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है बच्चों, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, खाद्य एवं कृषि संगठन की वैश्विक वन स्थिति रिपोर्ट 2024 के अनुसार वन क्षेत्र में वृद्धि दर्ज करने वाले देशों में शीर्ष स्थान पर कौन सा कंट्री रहा है बच्चों? तो ध्यान रखना, खाद्य एवं कृषि संगठन की वैश्विक वन स्थिति रिपोर्ट 2024 के अनुसार ये पूछा गया है। तो इसमें जो चाइना है, अपना पड़ोसी मुल्क चीन पहले स्थान पर है बच्चों, ठीक है। जारी कौन करता है? तो जारी करता है खाद्य एवं संगठन इसको बच्चों, ठीक है। पहले स्थान पर कौन है? तो चीन है। दूसरे स्थान पर कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है। तीसरे स्थान पर कौन सा है? भारत है बच्चों, ठीक है। आप लोग याद, याद रख सकते हो। इसके साथ साथ खाद्य एवं कृषि संगठन जैसे एफ ए ओ कहा जाता है, इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को की गई थी यूएनओ द्वारा। इसका हेडक्वार्टर आप लोग 100% याद रखना रोम में मेरे भाई, कहां पर है? रोम में, मतलब इटली में, ठीक है। इसके अध्यक्ष कौन है? क्यू डोंगयू है। कौन है? क्यू डोंगयू इसके अध्यक्ष बच्चों, ठीक है। आगे ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन है, वैश्विक शांति सूचकांक 2024 में कौन सा देश पहले स्थान पर है? जो वर्ल्ड पीस इंडेक्स होता है, वर्ल्ड पीस इंडेक्स में 2024 जारी किया गया है 2024, इसमें यह पूछा गया है कौन सा देश पहले स्थान पर है। तो शांति में, शांति मतलब शांति, तो बर्फ कैसी होती है? शांत होती है कि नहीं होती है? व्हाइट होती है, शांत होती है, मतलब आइस, आइस। तो आइसलैंड इस पर पहले नंबर पर बच्चों, ठीक है। वैश्विक शांति सूचकांक 2024 के अनुसार आइसलैंड है, आइसलैंड कंट्री है, वो पहले स्थान पर बच्चों, आप लोग याद रख, रख सकते हो, ठीक है। और ये इसका 18वां संस्करण था 2024 का, ठीक है, वैश्विक शांति सूचकांक, ठीक है। अब आप ये कहेंगे इंडिया की रैंक क्या है, बताऊंगा, परेशान ना हो, ठीक है। जारी करता कौन सा है इसे? आर्थिक और शांति संस्थान इसे जारी करता है। वैश्विक शांति सूचकांक 2024 इसमें आर्थिक और शांति संस्थान द्वारा प्रकाशित किया गया है। वैश्विक शांति का व्यापक माप लेता है, जिसमें एक सौ तिरसठ स्वतंत्र देश इसमें शामिल किए गए। और इंडिया की बात की जाए तो भारत इस बार इसमें 116वें नंबर पर है। आप लोग याद रखना 116वें नंबर पर है, ठीक है। टोटल कितने देश थे? एक सौ तिरसठ देश थे। इंडिया की रैंक कितनी है भारत की, तो बता सकते हैं भारत की रैंक आपकी 116वीं है भाई, ठीक है। यहां से मुझे एक चीज दिखाई देती है कि इंडिया जो जिसमें जारी की गया रिपोर्ट, इसमें वैश्विक शांति सूचकांक में हमारे देश भारत की रैंक ज़्यादा अच्छी नहीं है। हमारे यहाँ भी अधिक मात्रा में अशांति है। ऐसा लगता है जो अफ्रीकी कंट्री है और हमारी कंट्री लगभग सेम सेम है, भाई भाई है इस मामले में, ये फील होता है। तो देखिएगा जो भारत है वो 116 नंबर पर है और जो यमन देश है, यमन अफ्रीकी देश है, यमन देश है वो एक सौ तिरसठ नंबर पर है, एक सौ नीचे एकदम बयान पर है। पहले नंबर पर मैंने आइसलैंड बता दिया, आयरलैंड दूसरे नंबर पर, ऑस्ट्रिया तीसरे नंबर पर बच्चों, ठीक है। इंडिया की रैंक आप लोग 100% याद रखेंगे, वैश्विक शांति सूचकांक में एक लाख परसेंट आप लोग याद रखना, ठीक है बच्चों। अगला है वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक तो 24 में कौन सा देश टॉप पर है, ये पूछा गया है। वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2024 के अनुसार कौन सा देश है, वो कौन से नंबर पर रहा है, तो बता सकते हैं आ, टॉप देश पे है तो आइसलैंड है भाई। कौन है? आइसलैंड है, आप लोग याद रखना। इसे जारी कौन करता है, तो आप बता सकते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है, ठीक है बच्चों, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। और ये इसका 18वां संस्करण था। इसमें 146 देशों की अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया जाता है, इस बात को ध्यान रखना। इसका जो मापने का तरीका है, किस किस आधार से इसे मापा जाता है, उस तो इसमें आर्थिक भागीदारी और अवसर, शैक्षिक अवसर, स्वास्थ्य और अस्तित्व और राजनीतिक सशक्तिकरण, ये इसमें चार इसमें ये आ, मापन शामिल किए जाते हैं बच्चों, ठीक है। इन चारों को याद रखेंगे। पूछा जा सकता है कि जो ये जो रिपोर्ट है वैश्विक लैंगिक अंतराल में कितने मापा कितने मानक तैयार द्वारा तैयार किया जाता है, पूछा जाए तो बताइए चार मानक द्वारा, ठीक है। वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट जारी की जाती है वो चार मा, मानकों पर आधारित है, ठीक है। इस बात को भी ध्यान रखेंगे कौन कौन से हैं, तो एक बार जरा ध्यान रखें, इनको रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि यूपीएससी और पीसीएस या आरओ आरओ या लोअर पीसीएस जैसा आप एग्जाम देते हैं तो वहां पर इन्हीं के बारे में पूछा जाता है। कौन कौन से हैं? आर्थिक भागीदारी और अवसर, शैक्षिक अवसर, स्वास्थ्य और अस्तित्व और सशक्ति, राजनीतिक सशक्तिकरण, ये चार पार्ट हैं, चारों को आप लोग याद कर ले जाएंगे, ठीक है। आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। और अगर इसमें बात की जाए अपने भारत की, इंडिया की रैंक क्या रही है, तो सबसे पहले बताना चाहता हूं आइसलैंड पहले स्थान पर है, ठीक है। और सूडान, जो सूडान कंट्री अफ्रीकी, अफ्रीकी देश है, वो सबसे बेकार पायदान पर है, ठीक है। और क्योंकि एक में एक सौ छियालीसवें नंबर पर कौन सा है, सूडान है। अपने भारत दो पायदान नीचे गिर गया है, 2023 में एक सौ सत्ताईसवें नंबर पर था, लेकिन 2024 में बताना चाहता हूं एक सौ उनतीसवें नंबर पर है, ठीक है। इंडिया की रैंक कितनी है, तो एक सौ उनतीसवें नंबर पर है अपना भारत। भारत कौन से नंबर पर है, एक सौ उनतीसवें नंबर पर है। आप लोग बेहतरीन तरीके से इस बात को याद रखिए बच्चों। आगे ध्यान दीजिए, पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, क्योंकि वर्तमान समय में विश्व के साथ साथ अगर देखा जाए तो दुनिया की मतलब भारत की सरकार और भारत में राज्यों की सरकार विशेष तौर से पर्यावरण पर क्या कर रही है, फोकस कर रही है। तो पूछा गया है पर्यावरण प्रदूषण सूचकांक में इंडिया की रैंक क्या रही है, ये पूछा गया है। नौवां क्वेश्चन है मेरे भाई, ठीक है। तो इंडिया में तो एक सौ छिहत्तरवें नंबर पर रहा है, कितना, वन सेवन सिक्सवें नंबर पर अपना क्या है, इंडिया है। आप लोग याद कर लेना बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, ये आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं छपेगा जरूर मेरे भाई। मेरे शेर शेरनियों, इस क्वेश्चन को याद कर जरूर कर लेना, स्टार लगा लीजिए, चाहे आप चांद तारे बिठा लीजिए, वो आपकी मर्जी है। इंडिया अपना एक सौ छिहत्तरवें नंबर पर है, याद रखेंगे। और एक बात बात बताऊं, टोटल इसमें 180 देश शामिल किए गए थे। इंडिया की रैंक कितनी है, एक सौ छिहत्तर भी। आपको बताना चाहता हूं जो एस्टोनिया कंट्री है, कौन सा एस्टोनिया कंट्री है, वो यूरोपीय देश है, ये ये पहले नंबर पर रहा है। लग्जमबर्ग है दूसरे नंबर पर रहा है, डेनमार्क है वो तीसरे नंबर पर रहा है। आप एक काम करिए, अगर ईमानदारी से तैयारी कर रही हो तो जो एस्टोनिया, लग्जमबर्ग और डेनमार्क, इन तीनों की मुझे राजधानी बता दीजिए आप कमेंट सेक्शन में, अपनी तैयारी की कसम है, अगर जानते हैं तो जरूर बताएंगे मुझे। तो एस्टोनिया पहले नंबर पर है, लग्जमबर्ग आपका दूसरे नंबर पर, डेनमार्क तीसरे नंबर पर है। तो पर्यावरण प्रदूषण सूचकांक में जो जारी किया गया है, अपने इंडिया की रैंक है वो एक सौ छिहत्तर में है, लला याद कर लेना, एक सौ अस्सी देशों बच्चों। अगला है विश्व निवेश रिपोर्ट 2024 में भारत का कौन सा स्थान है, दसवां क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन है। तो विश्व निवेश रिपोर्ट 2024 जारी किया गया है, इसमें इंडिया की रैंक पंद्रहवीं है। कौन सी है, पंद्रहवीं है, बच्चा याद कर लेना। वैश्विक निवेश रिपोर्ट जारी कर, जो हुई है उसमें इंडिया की रैंक कौन सी है, पंद्रहवीं है, आप लोग याद कर सकते हो। और इसमें अमेरिका है पहले नंबर पर है, चाइना दूसरे नंबर पर, सिंगापुर तीसरे नंबर पर है। इसे जारी कौन करता है, तो बताइए, इसे जारी करने का कार्य है वो संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास संगठन द्वारा, जिसे क्या कहते हैं, यूएनसीटीएडी कहते हैं इसे, ठीक है, यूएनसीटीएडी।
कहा जाता है, इसके द्वारा यह रिपोर्ट जारी की जाती है, वैश्विक निवेश सूचकांक बच्चों, ठीक है। आगे ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, पूछा गया संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क। अब तक ये क्वेश्चन नहीं आया हुआ था, लेकिन अब ये क्वेश्चन आएगा, इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को लिया है। अच्छा, जो संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क है, ये एक संस्था है, ये किसको जारी करती है तो बताना चाहता हूं, सतत विकास रिपोर्ट 2024। सतत विकास रिपोर्ट 2024 इंपोर्टेंट है भाई, बिल्कुल मेरे भाई याद जरूर कर लेना इसको। अब मैं ये नहीं कहूंगा बार बार, आपको 100% याद करना पड़ेगा सतत विकास रिपोर्ट 2024। लेकिन आप सेशन को शेयर नहीं कर रही हो, आपको पता है आपका भाई ये आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा है, सब कुछ आपको सामने फ्री में दे रहा है, आपको सब कुछ आपको लुटा रहा है, लेकिन आपका कर्तव्य इतना है तो आप लूट लीजिए इसको, क्या जाता है अपना। बस चैनल को इस, अपना भाई मानते हुए सेशन को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी सारी सुविधाएं मिल सकें। तो ध्यान रखना, अगर पूछा जाए सतत विकास रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो संयुक्त राष्ट्र, जो संयुक्त राष्ट्र है, यूएन है, उसकी एक संस्था है सतत विकास समाधान नेटवर्क, उसके द्वारा इसे जारी किया जाता है। पूछा गया है शीर्ष स्थान पर कौन सा देश शामिल क्या शामिल है। अच्छा, सतत विकास रिपोर्ट ये क्या जारी करता है, किसको दर्शाता है, उसके बारे में बताता हूं। तो आपको बताना चाहता हूं 11वें नंबर का फिनलैंड इस नंबर इस श्रेणी में पहले नंबर पर रहा है। सतत विकास रिपोर्ट में देखा गया है जो फिनलैंड कंट्री है वो क्या है, पहले नंबर पर रहा है फिनलैंड, ठीक है। और इसका नौवां इसका संस्करण था, आप इस बात को भी ध्यान रखेंगे। और अपने इंडिया की जो रैंक है वो सतत विकास रिपोर्ट के अनुसार 109वीं है, शायद आपको नहीं दिखाई दे रही हो तो 109वीं है इंडिया की रैंक इसमें। इंडिया मतलब भारत की रैंक कितनी है, 109वीं है। किसमें, सतत विकास रिपोर्ट, सतत विकास सूचकांक में इंडिया की रैंक कितनी है, 109वीं है मेरे भाई। पहले नंबर पर मैंने आपको फिनलैंड बताया था, दूसरे नंबर पर स्वीडन है और तीसरे नंबर पर डेनमार्क है। जो दक्षिणी सूडान है वो इसमें सबसे बेकार, वहां पर विकास नहीं होता ज्यादा। इंडिया में विकास तो होता है लेकिन 109वें नंबर पर आता है। हमसे भी 108 कंट्री ऐसे हैं जो बहुत तेजी के साथ विकास कर रहे हैं, ठीक है। आगे ध्यान दीजिए, सूडान सबसे बेकार है बच्चों। बेस्ट क्वेश्चन, इस पे आप स्टार लगा लीजिए, ये इंडिया संबंधी क्वेश्चन है। ये आपको डॉल्फिन दिखाई दे रही है, इसे अंधी डॉल्फिन या सुसु के नाम से जाना जाता है, ठीक है। पूछा गया भारतीय वन्यजीव संस्थान, अच्छा भारतीय वन्यजीव संस्थान का हेडक्वार्टर कहां पर है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दें। भारतीय वन्यजीव संस्थान का हेडक्वार्टर कहां पर है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दें। तब तक बताता हूं कि इसने एक रिपोर्ट जारी की है, इसमें पूछा गया है कि वर्ष 2024 में गंगा डॉल्फिन, गंगा नदी डॉल्फिन की आबादी किस राज्य में सबसे अधिक है।
सबसे अधिक है? क्या तमिलनाडु में है, असम में है, उत्तर प्रदेश में या बिहार में? तो मित्र सबसे अधिक जो डॉल्फिन पाई जाती है वो उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। और उत्तर प्रदेश में किस नदी में पाई जाती है ये मैं आपसे पूछता हूं। उत्तर प्रदेश में किस नदी में पाई जाती है? क्या गंगा नदी में पाई जा, पाई जाती है? आप कहेंगे हाँ। अगर आप हाँ कहते हैं तो हंड्रेड परसेंट गलत हैं आप, आप शत प्रतिशत गलत हैं मेरे भाई। गंगा नदी में उत्तर प्रदेश में सब, सब, सबसे अधिक डॉल्फिन नहीं पाई जाती। तो आप कहेंगे तो किसमें पाई जाती है? तो आपको बताना चाहता हूं, चंबल नदी में सर्वाधिक मात्रा में डॉल्फिन पाई जाती है। किसमें? चंबल नदी में। तो देखिएगा, भारतीय वन्यजीव संस्थान की हालिया रिपोर्ट के अनुसार गंगा नदी बेसिन में 4000 से अधिक डॉल्फिन पाई जाती है। गंगा नदी बेसिन में, गंगा नदी नहीं, गंगा नदी का बेसिन मतलब गंगा की सहायक नदियां हैं उसमें भी, ठीक है, डॉल्फिन पाई जाती हैं। सॉरी, गंगा नदी और उसकी सहायक नदियों में पाई जाने वाली नदी डॉल्फिन में 2000 से अधिक अकेले उत्तर प्रदेश में डॉल्फिन पाई जाती हैं। 2000 से अधिक किसमें? उत्तर प्रदेश में पाई जाती हैं। उत्तर प्रदेश में डॉल्फिन मुख्यतः चंबल नदी में अधिक पाई जाती है बच्चों, ठीक है। गंगा नदी डॉल्फिन को ब्लाइड डॉल्फिन या गंगा सुसु या हिंदू हुहू के नाम से भी जाना जाता है। इसका वैज्ञानिक का नाम आप लोग याद रखना, इसका वैज्ञानिक नाम है प्लेस्टनिस्टा गैंगेटिका, क्योंकि भारत का जलीय जीव है, आप लोग याद रख सकते हो। जो डॉल्फिन है, सुसु बोला जाता है उसे, उसका वैज्ञानिक नाम प्लेटनिस्टा गैंगेटिका है। आप लोग बेहतरीन तरीके से याद कर लीजिएगा। आगे चलें, वैश्विक प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 के अनुसार देखा जाए भारत की रैंक क्या है, तो बता दीजिए इंडिया की जो रैंक है मेरे भाई वो एक सौ उनसठवीं है। कौन सी? एक सौ उनसठवीं। मतलब हमारे देश की मीडिया स्वतंत्र नहीं है। वो भी कहते हैं भारतीय संविधान जो, जो मीडिया है ये चौथा स्तंभ है, लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है और स्वतंत्र है, लेकिन नहीं, एक रिपोर्ट जारी की जाती है, वैश्विक प्रेस इंडेक्स जारी किया था, इसमें इंडिया का जो प्रेस है, भारतीय प्रेस है जिसे मीडिया कहा जाता है, वो कौन से नंबर पर है? एक सौ उनसठवें नंबर पर है बच्चों। आप सोच सकते हो ज्यादा अच्छा नहीं है। तो हो सकता है एग्जाम पूछ ले, आप लोग इतना इसको बात को याद रखना। और इसे वैश्विक प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 के अनुसार देखा जाए, ये इसका बाईसवां संस्करण था। इसको जारी कौन करता है? तो रिपोर्ट्स विथआउट बॉर्डर्स द्वारा जारी की जाती है। जो वैश्विक प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक से जारी कौन करता है? तो रिपोर्ट्स विथआउट बॉर्डर्स द्वारा क्या की जाती है? जारी की जाता है। नॉर्वे की मीडिया सबसे अच्छी है, ठीक है, मतलब नॉर्वे पहले स्थान पर, डेनमार्क दूसरे स्थान पर, स्वीडन तीसरे स्थान पर है। भारत की रैंक कितनी है? तो 159, मतलब एक सौ उनसठवीं रैंक है। अंतिम कंट्री, अंतिम रैंक पर कौन है? तो इरिट्रिया है। इरिट्रिया मित्र अफ्रीकी देश है और 180 देशों की इसमें सूची जारी की गई थी, ठीक है।
विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 3 मई की जो इसकी थीम है वो पूछी जा सकती है, ठीक है। तो इसकी थीम है a press for the planets, journalist in the face of the environment crimes crisis, ये इसकी थीम है, आप लोग याद कर सकते हो। अच्छा एक बात बोलूं, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मेरा टेलीग्राम में ज्वाइन कर लीजिए Aim Education Safar के नाम से, वहां इसकी पीडीएफ दे दूंगा। आगे ध्यान दीजिए, अगला दिया हुआ है जून 2024 में जारी सिप्री की रिपोर्ट के अनुसार भारत में परमाणु की संख्या कितनी है? भारत में परमाणु संख्या कितनी है? तो एक सौ बहत्तर है बच्चों, कितनी है? एक सौ बहत्तर, आप लोग याद कर लेना, ठीक है। जारी कौन करता है? तो सिप्री एक संस्था है सिप्री, वो इसके अनुसार जारी किया जाता है, ठीक है। भारत में इस समय परमाणु हथियारों की संख्या कितनी है? एक सौ बहत्तर है, ठीक है। पहले कितने थे? तो एक सौ चौसठ थे दो हज़ार तेईस में, अब कितना हो गया है? एक सौ बहत्तर हो गया है, ठीक है। सबसे अधिक हथियार हैं वो किसके पास हैं? तो रूस के पास हैं। कितने? चार हजार तीन सौ अस्सी हैं। भारत के पास कितने? एक सौ बहत्तर। तो रूस के पास कितने? चार हजार तीन सौ अस्सी हैं। अमेरिका के पास कितने? तीन हजार सात सौ आठ हैं। चीन के पास पांच सौ हैं, ठीक है। पाकिस्तान के पास एक सौ सत्तर हैं। दो परमाणु हथियार हमारे पास ज्यादा है, ठीक है। इसे जारी कौन करता है? तो मैंने बताया सिप्री एक संस्था है, वो जारी करती है। सिप्री की कोई कोई फुल फॉर्म पूछी जाती है तो स्टॉकहोम, एस से क्या होता है? स्टॉकहोम। आई से क्या होता है? इंटरनेशनल। पी से क्या तो होता है? पीस। आर से क्या होता है? रिसर्च। आई से क्या होता है? इंस्टीट्यूट। एक बार सुन लीजिए, सिप्री की फुल फॉर्म पूछी गई है परीक्षा में, तो सिप्री की फुल फॉर्म होती है Stockholm international peace research institute, इसकी फुल फॉर्म होती है। इसकी स्थापना 6 मई उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में है। इसके निर्देशक कौन है? तो डैम स्मिथ इसके बच्चों क्या है? निर्देशक है। आप लोग बेहतरीन तरीके से इन बातों को याद रख सकते हो, बिल्कुल शत प्रतिशत बच्चों। आगे ध्यान दीजिए, मई दो हज़ार चौबीस में जारी पांचवी ग्लोबल इलेक्ट्रिक्स रिव्यू रिपोर्ट के अनुसार दो हज़ार तेईस में सौर ऊर्जा उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है? मतलब सूर्य से जो ऊर्जा प्राप्त होती है उसमें इंडिया की रैंक क्या है, ये पूछा गया है। तो भारत की रैंक इस बार तीसरे नंबर पर रहा है, ठीक है। कौन से नंबर पर? तीसरे नंबर पर रहा है, आप लोग याद रखेंगे। हम लोग सी ऑप्शन की ओर जाएंगे, ठीक है बच्चों। चीन इस मामले में पहले नंबर पर है सूर्य से ऊर्जा बनाने के मामले में, अमेरिका दूसरे नंबर पर है, तीसरे नंबर पर भारत भी आया था, हम लोग कम नहीं है इससे, ठीक है बच्चों। आपको बताना चाहता हूं दो हज़ार तेईस में भारत में उत्पाद कुल बिजली उत्पादन में सौर ऊर्जा का योगदान कितना है? पांच पॉइंट आठ परसेंट है। इस बात को भी ध्यान रखें, ये फैक्ट अच्छा याद कर लेना। जितनी भी हम लोग बिजली बनती है इंडिया में, उसमें लगभग पांच पॉइंट थ्री परसेंट हम लोग कहां से गेन करते हैं? सूर्य से बिजली हमको प्राप्त होती है, ठीक है। इस बात को फैक्ट अच्छा याद कर लेना, ठीक है। आगे ध्यान दीजिए, विश्व साइबर अपराध सूचकांक 2024 में भारत का स्थान कौन सा है? जो वैश्विक जो साइबर अपराध होते हैं, आपने देखा होगा साइबर अपराध निरंतर बढ़ते जा रहे हैं, आपके कभी कभी खाते से पैसे गायब हो जाते हैं, आपको गलत मैसेज आते हैं। तो मित्र आपको बताना चाहता हूं ये साइबर अपराध की श्रेणी में आते हैं। तो इसमें इंडिया की रैंक क्या है? तो इंडिया की रैंक मित्र दसवें नंबर पर है। कौन से नंबर पर है? दसवें नंबर पर है, आप लोग याद रखना, दसवें नंबर पर इंडिया है। और पहले नंबर पर कौन है? तो पहले नंबर पर रूस है, दूसरे नंबर पर कौन है? दूसरे नंबर पर चाइना है, सॉरी यूक्रेन है, तीसरे नंबर पर कौन सा है? तो बता दीजिए कि चीन है। तो आप इनको भी याद रखेंगे। इंडिया की रैंक कितनी बताई मैंने? दस, ठीक है। यूक्रेन, रूस पहले नंबर पर है, यूक्रेन दूसरे नंबर पर और चाइना तीसरे नंबर पर। आप लोग इस तरीके से याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, जुलाई 2024 में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत किस पायदान पर है? बेस्ट क्वेश्चन है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स से मैं जानता हूं हर एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। तो भारत की रैंक कितनी है 2024 में? बयासीवें नंबर पर है, 82वें नंबर पर है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में, ठीक है। आप लोग बेहतरीन तरीके से इसको याद रखना। जारी करता कौन है? तो Henley and partnership research team द्वारा इसे क्या किया जाता है? जारी किया जाता है। पहले स्थान पर कौन सा है? सिंगापुर कंट्री है। और भारत कौन से स्थान पर है? तो 82वें स्थान पर है, बयासीवें स्थान पर है, आप लोग याद रख सकते हो। अगला है, कौन सा देश भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 की सूची में, सॉरी सॉरी बच्चों, कौन सा देश है भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 की सूची में शीर्ष पर है? ये 2023 का डाटा पूछा गया है, 24 का भी जारी नहीं किया गया, जारी किया जाएगा तो मैं सबसे पहले आप लोगों को बताऊंगा घर घर जाकर के, ठीक है। तो इस क्वेश्चन जो अठारहवें क्वेश्चन है, अठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा है? डेनमार्क है, जो भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023। अच्छा, इसमें इंडिया की कंडीशन क्या है, हम लोग कितने करप्शन फुल है आपको बताते हैं। जारी करता कौन सा संस्था है? तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा इसे जारी किया जाता है, भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक दो धारणा को बच्चों, ठीक है। इसमें ऐसा कौन सा देश है जहां बिल्कुल ही भ्रष्टाचार नहीं होता? वो है डेनमार्क। डेनमार्क की राजधानी मैंने आपको बताई थी कोपनहेगन, कोपनहेगन, ठीक है। डेनमार्क है, वहां पर किसी प्रकार का भ्रष्टाचार नहीं होता। और इस सूची में आपको बताना चाहता हूं इंडिया की रैंक कितनी है? 93 है। हम हम लोग भ्रष्टाचार की सूची में 93वें स्थान पे आते हैं। हम भी आ, हमारा देश भी जितने प्रशासनिक पद हैं, प्रशासनिक अधिकारी हैं या राजनेता हैं, वो दूध के धुले हुए नहीं हैं, क्योंकि उन्होंने हमारे देश का जो इस मामले में नाम गिरा दिया है। हम लोग 93वें स्थान पर हैं, ठीक है। सोमालिया सबसे बेकार कंट्री जहां पर सबसे ज्यादा करप्शन होता है। विश्व बैंक द्वारा जा, जारी लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है, ये पूछा गया है। 19वां क्वेश्चन है मेरे भाई, ठीक है। तो आप लोग बता दीजिए कि ये जारी कौन करता है लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स? तो बता दीजिए वर्ल्ड बैंक द्वारा जारी किया जाता है, विश्व बैंक द्वारा।
इंडिया की रैंक कितनी है? 38। इंडिया की रैंक में भाई कितनी है? 38 है, आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है, क्योंकि अभी ये जारी नहीं हुए हैं। इंडिया की रैंक मैंने आपको बताई दी थी 38 है, सिंगापुर पहले स्थान पर और फिनलैंड दूसरे स्थान पर है बच्चों, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024, फैक्ट अच्छा है, 24 का है, करंट अफेयर का, याद कर लेना बच्चों। बीसवां क्वेश्चन है तो मित्र, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक, इसमें भारत की रैंक क्या है? तो बयालीसवीं रैंक है। इसमें भारत की रैंक क्या है मेरे भाई? बयालीसवीं रैंक है, आप लोग याद बता सकते हो, पूछा जा सकता है। इसे जारी कौन करता है? तो यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा इसे जारी किया जाता है। किसको? यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा को सूचकांक को जारी किया जाता है। यूएसए पहले स्थान पर, यूनाइटेड किंगडम दूसरे स्थान पर और फ्रांस है वो तीसरे स्थान पर है बच्चों, ठीक है। इस सूची में भारत कौन से नंबर पर है? बयालीसवें नंबर पर है, मैं आपको जस्ट बता चुका हूं। अगला है आईक्यू एयर। आईक्यू एयर के एयर मतलब हवा के अनुसार अप्रैल 2024 में दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? दुनिया का आपको यह दिखाई दे रहा है, तो दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है जहां पर घुटन फील होती है? तो इस मामले में जो नेपाल है, सॉरी, इस मामले में जो काठमांडू है, काठमांडू की राजधानी नेपाल है। नेपाल सबसे बेकार कंट्री है, ठीक है। नेपाल की राजधानी काठमांडू जो पॉल्यूशन के मामले में दुनिया का सबसे बेकार वो क्या है, कंट्री है, आप लोग सिटी है, आप लोग बता सकते हो। तो काठमांडू मैंने बता ही दिया है। और दूसरे नंबर पर कौन सा है? तो चियांग माई, ये थाईलैंड का है, और हनोई वियतनाम का है, ये तीसरे नंबर पर, ठीक है। पहले नंबर पर सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो काठमांडू है। दूसरे नंबर पर कौन सा है? चियांग माई। तीसरे नंबर पर कौन सा है? हनोई, ठीक है। इन दोनों को याद रख सकते हैं। अच्छा, भारत में, भारत का जो कोलकाता शहर है वो छठवें नंबर पर है। पहले नंबर पर कौन सा है? काठमांडू। और हमने पड़ोसी से कसम खा रखी है नेपाल से, हम तो से कम नहीं, हम भी छठवें नंबर पर हैं, ठीक है। और दिल्ली कौन से नंबर पर है? इस मामले में नौवें नंबर पर है, ठीक है। आप लोग बता सकते हो इस तरीके से। नीति आयोग, नीति आयोग की स्थापना 2015 में हुई थी बच्चों, आपको पता है। द्वारा एसडीसी इंडिया इंडेक्स 2023-24 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है, ठीक है, ये पूछा गया है। तो मतलब इसमें उत्तराखंड और केरल दोनों राज्य पहले स्थान पर हैं, ठीक है। उत्तराखंड और केरल दोनों पहले स्थान पर हैं, ठीक है। तो बता सकता, बताना चाहता हूं मैं, उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले, मतलब सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले, चाहे उत्पादन के क्षेत्र में, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में, किसी भी क्षेत्र में सबसे अच्छा प्रदर्शन किया वो उत्तराखंड और केरल ने किया है। इसको जारी कौन करता है इस रिपोर्ट को? तो नीति आयोग द्वारा इसे जारी किया जाता है, ठीक है।
पहले स्थान पर आपका केरल और उत्तराखंड बता दिया मैंने, तमिलनाडु दूसरे नंबर पर है और गोवा तीसरे नंबर पर है, ठीक है। बिहार सत्तावन नंबर पर है, झारखंड आपका बारहवें नंबर पर है और नागालैंड है वो तिरसठवें नंबर है। सबसे खराब प्रदर्शन इन्हीं का बच्चों। अब देखिए नीति आयोग की फुल फॉर्म कभी पूछी जाए तो बताइए कि national institution for transforming India, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होता है, मतलब नीति आयोग का वही अध्यक्ष रहेगा जो प्रधानमंत्री है, ठीक है। स्थापना कब हुई थी मैंने आपको जस्ट बताया, एक जनवरी 2015 को। उपाध्यक्ष कौन है इसके? सुमन बेरी, बच्चों याद कर लेना। और सीईओ कौन है? महानिदेशक, तो बता सकते हैं बी आर सुब्रमण्यम, ठीक है। और यह योजना आयोग के स्थान पर स्थापित किया गया था और यह थिंक टैंक, भारत सरकार का थिंक टैंक है बच्चों, ठीक है, आप लोग याद कर सकते हो। अगला है, किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को वर्ष 2024 में स्काई ट्रैक्स से भारत और दक्षिण एशिया में सबसे हवाई अड्डा स्टाफ का पुरस्कार दिया गया है, यह पूछा गया है। तो मित्र ये कोई और नहीं है, वो हैदराबाद का, हैदराबाद का अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। कौन सा? हैदराबाद का अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है। ए ऑप्शन की ओर जाएंगे। जैसे हम क्या कहते हैं, हमाद अंतर्राष्ट्रीय, sorry, GM, GMI Hyderabad international airport limited है, इसको सबसे अच्छा पुरस्कार इसको दिया गया है बच्चों, ठीक है। सबसे बेकार कौन सा है? जो सर शीर्ष तीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे कौन से हैं? तो हमाद है जो कहां पर है? कतर में है। दूसरा कौन सा है? अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा सिंगापुर में। तीसरा कौन सा है? अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दक्षिण कोरिया में। तीनों को आप लोग याद कर सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, वैश्विक स्वास्थ्य सूचकांक, सूचकांक जिसे जारी कौन करता है? विश्वास, वैश्विक, वैश्विक स्वास्थ्य संगठन से डब्ल्यू एच ओ कहा जाता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है, कि वैश्विक हेपेटाइट रिपोर्ट 2024 के अनुसार सर्वाधिक हेपेटाइट बी और सी के मामले विश्व में सबसे ज्यादा कहां पर पाए जाएंगे? तो इंडिया में पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है, तो सबसे ज्यादा कहां पाए जाएंगे? इंडिया में पाए जाएंगे, ठीक है। तो ए इस क्वेश्चन का राइट बिल्कुल आंसर है बच्चों। भारत की रैंक क्या है इसमें? ए है बच्चों। आगे ध्यान दीजिए, Hurun global unicorn, Hurun global unicorn, मैं आपको यह बताऊंगा यूनिकॉर्न क्या होता है, यूनिकॉर्न का मतलब क्या होता है आपको बताऊंगा, चिंता न करें। लेकिन हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न 2024 में भारत का कौन सा स्थान है ये पूछा गया है, 25वां क्वेश्चन है। तो मित्र इंडिया की रैंक तीसरे नंबर पर है, ठीक है। इंडिया की रैंक कौन से नंबर पर है? तीसरे नंबर पर। मतलब यूनिकॉर्न कंपनियां होती हैं जिनका टोटल जो प्लेटफॉर्म होता है वो वन मिलियन के समथिंग होता है, ठीक है, वन मिलियन प्लस होता है, ठीक है। इस मामले में इंडिया तीसरे नंबर पर है, यूएसए पहले नंबर पर है, चाइना, जो चाइना है वो दूसरे नंबर पर है, इंडिया अपना तीसरे नंबर पर है बच्चों, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। पहले बताना चाहता हूँ यूनिकॉर्न का क्या है। तो यूनिकॉर्न एक निजी स्वामित्व वाला स्टार्टअप व्यवसाय है जिसका मूल्य एक मिलियन डॉलर से अधिक होता है बच्चों, ठीक है। इसे जारी कौन करता है? तो ये इसका जो हेडक्वार्टर है वो हुरून रिसर्च इंस्टीट्यूट का, वो शंघाई में है, ठीक है, यहीं से इसे जारी किया जाता है। भारत में पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूनिकॉर्न कौन सा है? कृत्रिम है। कौन सा है? कृत्रिम, याद कर लेना बच्चों, कृत्रिम आप लोग याद कर लेना। पहले स्थान पर कौन सा है? चीन है, वो यूएसए है, दूसरे नंबर पर चीन है, तीसरे नंबर पर भारत है बच्चों अपना, ठीक है। फैक्ट अच्छे हैं, याद जरूर कर लेना। थोड़ा टाइम ले रहा हूं, टाइम जरूर ले रहा हूं, लेकिन आपको बहुत कुछ दे रहा हूं, लेकिन आप मुझे कुछ नहीं मेरे साथ एडजस्ट कर रही हो। आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ये मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है भाई, और इसे पांच दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। सेशन अच्छा लग रहा हो लाइक जरूर करें। पूछा गया इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट की बिजनेस एनवायरनमेंट रैंकिंग 2024 में शीर्ष स्थान पर देश कौन सा रहा है, ये पूछा गया है। छब्बीसवां है बच्चों, ठीक है, छब्बीसवां है, तो छब्बीसवें का जो राइट आंसर है वो सी सही है, Singapore it is right answer. जो इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट की एक बिजनेस एनवायरनमेंट रैंकिंग में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो बता सकते हैं सिंगापुर है आपका पहले स्थान पर है। और अगर देखा जाए भारत की रैंक इसमें क्या है, फिफ्टी वन है। कौन सी? फिफ्टी वन है। सिंगापुर पहले स्थान पर, डेनमार्क दूसरे स्थान पर और अमेरिका आपका तीसरे स्थान पर। बच्चों आप लोग याद रख सकते हो। अगला, वैश्विक स्तर पर ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के रूप में भारत का गवर्नमेंट ई कॉमर्स पोर्टल किस स्थान पर है, यह पूछा गया है। फैक्ट, फैक्ट अच्छा आप लोग याद कर लेना। आप लोग एसएससी का कोई एग्जाम देते हैं तो यहां से क्वेश्चन आपको बनेगा ही बनेगा, ठीक है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, तो इसमें जो भारत का जो पोर्टल है इसे गवर्नमेंट ई कॉमर्स पोर्टल कहते हैं, ये तीसरे नंबर पर है बच्चों, ठीक है, आप लोग याद कर सकते हो। देखिए जीईएम की कभी कभी फुल फॉर्म पूछी जाती है, तो इसका मतलब होता है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है जीईएम की, तो बता सकते हैं गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस इसकी फुल फॉर्म होती है। स्थापना 2016 में हुई थी, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में। प्रशांत कुमार जी हैं वो इसके सीईओ हैं। शीर्ष कंपनियां कौन कौन सी हैं, तो कोनेक्स है जो दक्षिणी कोरिया की, जीविज है वो सिंगापुर की है, जीईएम है वो भारत की है बच्चों, ठीक है। अगला है फरवरी 2024 में जारी तेंदुआ रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत के किस राज्य में तेंदुओं की संख्या सर्वाधिक है, यह पूछा गया है। तो वही है मित्र, इसे टाइगर स्टेट कहा जाता है, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में तेंदुओं की संख्या क्या है बच्चों, सर्वाधिक है, आप लोग याद रख सकते हो। मध्य प्रदेश देखो तेंदुओं की कुल आबादी तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर, इस फैक्ट को याद कर लेना। इसको तेंदुआ रिपोर्ट को जारी कौन करता है, तो केंद्रीय पर्यावरण वन मंत्रालय, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा इसको जारी किया जाता है।
तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर यहां पर टोटल पॉपुलेशन है इंडिया में, आबादी है तेंदुओं की। लेकिन मध्य प्रदेश वह राज्य से टाइगर स्टेट कहा जाता है, यहां पर तीन हजार नौ सौ सात तेंदुए हैं। महाराष्ट्र दूसरे नंबर पर है और कर्नाटक तीसरे नंबर पर है। अगला है वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2023 का जो डाटा है उसमें भारत की रैंक क्या है, ये इसको आप लोग हंड्रेड परसेंट याद कर सकते हो, ताकि भारत सरकार से इस बात को आ, आप एक सवाल पूछ सको कि आप तो ये कहते हैं गरीबी हट रही है, फिर भी हम लोग भुखमरी के देश कंडीशन में अफ्रीका देश जैसे देशों के पीछे खड़े हुए हैं। आप सोच रहे हो कि इंडिया की रैंक इसमें क्या है, तो इंडिया की रैंक इसकी मैं आपको बताता हूं, एक सौ ग्यारहवीं रैंक है। दो हज़ार तेईस का डाटा है मेरे भाई। हम लोग भुखमरी के मामले में एक सौ ग्यारहवें नंबर पे आते हैं मेरे भाई, ठीक है, हम लोग एक सौ ग्यारहवें नंबर पे आते हैं बच्चों, ध्यान दीजिए। पाकिस्तान है इस रैंक में भारत के पड़ोसी देश की, हम लोग कौन से नंबर पर हैं, एक सौ ग्यारहवें नंबर पर। पाकिस्तान एक सौ दोवें नंबर पर है, श्रीलंका साठवें नंबर पर है, बांग्लादेश इक्यासीवें नंबर पर, नेपाल सिक्सटी नाइनवें नंबर पर है। मतलब हमारे जो पड़ोसी मुल्क हैं वह ग्लोबल हंगर, हंगर इंडेक्स जो रिपोर्ट जारी हुई है हमसे बेहतर है, हमसे अच्छे हैं वो इस मामले में। हम लोग एक सौ ग्यारहवें स्थान पर हैं। ऐसा कौन सा देश है जहां पर बिल्कुल भुखमरी नहीं है, तो बेलारूस है दूसरे नंबर पर है, बोर्नियो और हंजेटा है, चिली तीसरे नंबर पर बच्चों। इसको आप लोग याद कर लेना, पीडीएफ इसकी अपने टेलीग्राम पर दे दूंगा, चिंता न करें, ठीक है। आगे ध्यान दीजिए, अगला है टाइम्स पत्रिका द्वारा जारी वैश्विक शीर्ष एडटेक रैंकिंग कंपनी 2024 में किस स्थान को पहला स्थान मिला हुआ है? तो मित्र ये एमिरेट्स को मिला हुआ है। किसको? एमिरेट्स को मिला हुआ है, सी ऑप्शन को और जाएंगे आप, समझो तो क्वेश्चन को याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है पहले गल्फ यूथ गेम्स 2024 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान किस देश ने हासिल किया है? तो मित्र ये थर्टी वन क्वेश्चन है, थर्टी वन में क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा है? यूएसए। यूएसए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। जो पहले गल्फ यूथ गेम 2024 हुए हैं इसमें पहले नंबर पर कौन सा है? अमेरिका है, आप लोग याद कर सकते हो। दूसरे नंबर पर कौन सा है तो बता सकते हैं सऊदी अरब, तीसरे नंबर पर कुवैत है। अब आप ये कहेंगे कि भारत कौन से स्थान पर है, भारत कौन से स्थान पर है, तो आपको बताता हूं। इसमें अमेरिका ने यूएई है बच्चों, ठीक है, संयुक्त अरब अमेरिका, अमेरिका नहीं है, अम, अमीरात है, यूएई है, ठीक है, आप लोग इस बात को ध्यान रख सकते हो। आगे ध्यान दीजिए, फोर्ब्स द्वारा जारी विश्व अरबपतियों की सूची में 2024 जारी की गई, इसमें मुकेश अंबानी कौन से नंबर पे हैं? तो मुकेश अंबानी मेरे भाई नौवें नंबर पे हैं। कौन से? नौवें नंबर पे हैं, नौवें दुनिया के सबसे करोड़पति आदमी है बच्चों, ठीक है। पहले नंबर पर कौन से हैं पूछा गया क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, बर्नार्ड अर्नास्ट हैं, ये पहले नंबर पर हैं।
एलन मस्क जो स्पेस एक्स कंपनी के मालिक है दूसरे नंबर पर है। जेफ बेजोस ये तीसरे नंबर पर है बच्चों, ठीक है। मुकेश अंबानी दसवें नंबर पर है, नौवें नंबर पर बच्चों दसवें नंबर पर आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। आगे ध्यान दीजिए, वैश्विक व्यापार व्यापार आउटलुक और सांख्यिकी 2024 रिपोर्ट में डिजिटल सेवा निर्यात रैंक में भारत की भारत का कौन सा स्थान है ये पूछा गया है। थर्टी थ्री में क्वेश्चन है, तो बताइएगा इसका डी बिल्कुल राइट आंसर है। इंडिया इस मामले में चौथे नंबर पर है। वैश्विक व्यापार आउटलुकिंग और सांख्यिकी रिपोर्ट 2024 में इंडिया की रैंक कौन सी है, चौथे नंबर पर बच्चों। अगला है यूथ बॉक्सिंग विश्व कप 2024 में पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है। यूथ बॉक्सिंग मतलब आप समझ रहे होंगे, बूथ बॉक्सिंग विश्व कप 2024 में पदक तालिका में इंडिया की रैंक क्या है ये पूछी गई है। तो मित्र इंडिया इस मामले में दूसरे नंबर पर रहा है। कौन से नंबर पर रहा है, दूसरे नंबर पर रहा है, आप लोग याद रखेंगे। पहले नंबर पर रूस है, दूसरे नंबर पर आपका भारत है, पोलैंड तीसरे नंबर पर बच्चों। लास्ट क्वेश्चन है, विश्व खुशहाली सूचकांक 2024 के अनुसार दुनिया के सबसे खुशहाल देशों की सूची में कौन सा देश पहले स्थान पर है, यह पूछा गया है। तो ध्यान रखना ये फिनलैंड कंट्री है वो पहले स्थान पर है बच्चों, ठीक है। फिनलैंड कंट्री है पहले स्थान पर है, डेनमार्क दूसरे स्थान पर है, आइसलैंड तीसरे स्थान पर है। और इसमें भारत कौन से नंबर पर है, एक सौ छब्बीसवें नंबर पर है। जारी करता कौन है, सतत विकास समर्थन नेटवर्क द्वारा इसे जारी किया जाता है। तो मित्र ये सेशन आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और इसके साथ साथ आप लोगों से मैंने रिक्वेस्ट की थी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, तो सब्सक्राइब मैं जानता हूं आपने जरूर कर लिया होगा। ऐसी प्रकार के सेशन में आपसे फिर जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।